नमस्कार आप देख रहे हैं TNP News आपके साथ मैं हूँ अंकिता और अब देखते हैं खबरों को विस्तार से दिली में BJP शास्त राज्यों के मुख्य मंत्री और डिप्टी सीम की बैठक दूसरे दिन भी जारी है इससे पहले शनिवार शाम को ये बैठक शुरू हुई यहां प्रधान मंत्री मोदी, ग्री मंत्री अमिश्याह, बीजोपी अत्यक्ष जेपी नड़ा तमाम बड़े नेता भी मौचूद रहे लोग सभाचुनाव के नतीजों को लेकर यहां चर्चा की जा रही है, इसके अलावा इस बैठक ऐजेंटा आने वाले वक्त में राज्यों में होने वाले विधान सभाचुनाव भी है सबसे जादा निगाहें यूपी के चेहरों पर टिकी हुई है जहां पिछले महिले से सियासी घमासान छिड़ा हुआ है यूपी में अंदूनी कले खुल कर सामने आ गई है जिसे विपक्ष को बीजेपी पर वार करने का मौका मिला है इसकी वज़े यूपी में केशव मौर्य और योगी आदित इनात के बीच खिचा पाला जिसे लेकर सबसे जादा चिंता बीजेपी आला का मान में देखी जा रही है दस साल रहकर के इनोंने हर विवस्ता को खराब किया है हर विवस्ता हर विभाग बरबाद कर दिया ये दावा करते थे कि मेडिकल कॉलेज बना रहे है बज़े तेरे मेडिकल कॉलेज नहीं बन पाई जिनको एनेंसी ने मानिता नहीं दी तो साज विवाग वो दिखाई दे रहा है कितना भेष्टा चार होगा उसे पता ही नहीं यूपी ऐसे नहीं चलेगा यूपी की जनता को इनोंने धोका दिया है यूपी की जनता का इनोंने सब कुछ बरबाद कर दिया बज़ट की बात तो लोग समामें होगी यूगी जी को ठोक दो अब मुझे नहीं पता ये दिली में प्रदान मंतरी इशारा कर रहे है ये लिए नड़ा जी कर रहे है यूगी जी अपने उप मुक्ह मंतरी और पार्टी के प्रदान को ठोक रहे है अब लगता है बीजेपी में आपसी बुल्डोजर वार चल रही है वो उस पर बुल्डोजर चड़ाता है वो उस पर बुल्डोजर चलाता चड़ाई है यह हमारा काम भी नहीं है देखना क्योंकि उनकी पार्टी है पर उस प्रोसेस में उस प्रक्रिया में यूपी के हितों पर दिल्ली की सरकार भी बुल्डोज यह लोग पूरी तरीके से दिल्ली के इशारे पर काम कर रहे हैं आप पासवार्ट दिल्ली की जो उन्होंने बात करें बिल्कुल सही है पूरी यह लड़ाई दिल्ली बना म्यूपी की है और डॉक्टर अनिल सिंग एडिटर इनलाज इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर मौझूद हैं सच जिस तरह से लगातार मुख्यमंतियों की बैठक चल रही है और आज बैठक का दूसरा दिन है क्या लगता है आपको पहले दिन में क्या कुछ खास निकल कर आया सबसे पहले आप से यही जाना चाहते है दिखिए यह एक रूटीन बैठक है एंडिये सरकार बनने के बाद परधान मंत्री पहली बार बीजेपी सासीत राज्यों के मुख्यमंत्री से आप सारे इक तौपे मिले हैं उस सारे मुख्यमंत्री यहां नीटी आयोग के मीटिंग के लिए आये थे कल नीटिंग आयोग के मीटिंग के बाद परधान मंत्री इन लोगों से मुलकात की और मुलकात का एजेंडा है कि किस तरीके से सेंटर के प्लान को मुख्यमंत्री अपने राज्यों में इंप्लेमंट करें उस पे दिसाद मिर्देश परदान मंत्री ने इन मुख मंत्रियों को दिया इसके अलावा ये एक रूटीन बैठेक है जिसमें बाते ही बताई गई कि किस तरीके से जनता का विश्वास मुख मंत्री जितते रहें और केंडर के प्लान को इंप्लिमेंट करें और हमारे बीजे साथ जिस तरह से हमने देखा है कि इस बैठक में बिहार के रिल, तमिडाडू करनादक तेलंगाना, दिल्ली, पंजाब, हिमाचर प्रदेश के साथी जारखंड के जो मुख मंत्री हैं उन्होंने हिस्सा यहाँ पर नहीं लिया और जिस तरह से आप यहाँ पर बता रहें ख सबको एक जुट करकर आगे बढ़ाने की नीती अपनाते हुए प्रधान मंत्री नरेंद मोधी नजर आ रहे हैं लेकिन ये एक तेड़ी खीर भी साबित होता हुए नजर आ रहा है बोलने दिया जाएगा नीती आयोग एक ऐसी संसा है एक कारिकारी संसा है जिस संसा के तहद तमाम मुख्यमंत्री आते हैं और केंदर अपने फैसलों को उन्हें आउगत कराता है कि ये फैसले हैं ये प्लान है ये स्टेजी है आप अपने राज्ड में जाके इनका अनुप परिशानी होगी और दूसरी बात जो आपने की कि इंडिया गठबंधन के कुछ घटक इस मिटिंग में नहीं पार्टिस्बेट के खास कर जो कॉंग्रेस पास्ना साथिस प्रदेश के मुखमंत्री है वो नहीं गए ठिक हैं ये बात रही है उनका अपना भिरोज करने का त जी चलिए सर बहुत बहुत शुक्रिया है सर तमाम बातचीत के लिए